कैसे हैं दोस्त, आप सबका स्वागत है यूनिक ऑनलाइन क्लासेस में। चलिए हम आज एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उससे भी कई सवाल आ जाते हैं। देखिए आप लोग को पार्ट पार्ट में इस वजह से करके दे रहे हैं ना, ताकि आप जो है उसको बेसिकली जल्दी जल्दी आप रिवाइज कर लेंगे। पूरी साइंस ऐसे ही कवर कर लीजिए आप। 20-25 टॉपिक हैं तो टोटल, ठीक है। अगर मैं अभी बायो की बात कर रहा हूं, ठीक है, तो आप 20 टू 25 आवर्स में फुल बायो आप अपनी पूरी पढ़ सकते हैं। मैक्सिमम गया तो कोशिश करूंगा 15 से 16 आवर्स में आपको पूरा का पूरा बायो पूरा कवर करके आपको दे दूं। उससे इधर उधर आपको भटकने की जरूरत नहीं है। वो वही क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाने के 100% चांसेस हैं। देखो यार, बायो बहुत बड़ी है, अगर आप उसको ये करने जाएं कि हम पूरा का पूरा पढ़ लें बायो, तो इतने कम समय में पॉसिबल नहीं है। और मैं आपको बता दूं, आपके पास इस समय छुट्टियां पड़ गई हैं, ठीक है, नुकसान हो रहा है सबका, सभी का हो रहा है, हमारा खुद हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक प्लस पॉइंट भी है कि आपके पास समय ठीक ठाक मिल गया है। आप उन चीज़ों को बहुत जल्दी, अगर आप चाहें तो पूरा एक दिन में पूरा पढ़ लीजिए, वो याद रह जाएंगे आपको। आपको आज 15 मिनट देखे, कल 20 मिनट देखे, कोई मतलब नहीं निकलता है, वो दिमाग में रिटेन नहीं रह पाती हैं। आप प्रयास ये करें कि सारा का सारा जल्दी से जल्दी उसको निपटाएं, ठीक है। तो चलिए हम आगे आते हैं, स्टार्ट करते हैं। एक छोटा सा बड़ा बढ़िया सा टॉपिक है, ठीक है। हम देखते हैं जरा फल एवं सब्जियों, उनके स्वाद और रंग के बारे में जरा बात करते हैं, क्यों है वो इस तरह से। हमें केवल उन नामों पे फोकस करना है, वो ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो अगर हम फल सब्जियों के स्वाद एवं स्वाद एवं उनके रंग, है ना, आपने देखे होंगे कई बार सवाल आ जाते हैं कि भैया ये बताइए फलाना कड़वा क्यों है, कोई मीठा क्यों है। अब सारी सब्जियों को, फलों को तो नहीं पढ़ा जा सकता ना, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उससे बाहर आपको नहीं पूछेगा कुछ, ठीक है, वो वहीं तक रहेंगे। उनको आपका दिमाग जज करना है, ठीक है, कि आप किस तरह से चीजों को रिटेन रखे हो। आपका बहुत डीप नॉलेज नहीं चेक करना है उनको, उनको छांटना है भैया नॉलेज क्या करेंगे चेक करके, है ना। पीएचडी वाले को बहुत ज्यादा नॉलेज रहेगी, लेकिन बेचारा एसएससी का एग्जाम नहीं निकाल पाएगा। क्यों? क्योंकि उसने वो चीज नहीं पढ़ी है जो एग्जाम में वो पूछा जाना चाह रहा है। पढ़ा तो उसने इतना गहन नॉलेज है कि उसको छोटी सी चीज जो है ऊपर वाली वो नहीं आएगी।
आपको वही ऊपर की चीज याद रखनी है, ठीक है। बहुत डीप जाने की आवश्यकता नहीं है। आपका काम है सिर्फ और सिर्फ एग्जाम निकलना, हम वही करा रहे हैं। पीएचडी अगर करने के लिए कोई बैठा हुआ है, अगर कोई ये सोच रहा है कि बहुत एकदम डीप नॉलेज मिल जाएगी हमें, तो मैं उससे माफी पहले चाह रहा हूं। हम यहां सिर्फ और सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहां बात करने के लिए खड़े हुए हैं। हाँ, इसकी अश्योरिटी मैं दे सकता हूं कि आपको इन वीडियोस के बाद कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, इक्का दुक्का चीजें यार वो तो नॉर्मली वो इधर उधर से आती हैं, ब्रह्मा तो हूं नहीं, है ना, कि आपको सारी चीज कवर करा दूंगा। पर हाँ, ऐसा है कि 25 में से 20 क्वेश्चन आपके हाथ में रहेंगे, इसका मैं आपको एक तरीके से एश्योर कर सकता हूं। आपको उतने क्वेश्चंस आपको वहां से मिल जाएंगे घुमा फिरा करके भी। आपका कुछ कॉमन बे, बेसिक भी लगता है। अब जैसे कोई पूछे भैया खून का रंग लाल क्या होता है, अब इतना तो पता ही होगा भाई, ठीक है, कि खून का रंग लाल होता है, कोई लिखाएगा नहीं इस चीज को, है ना। तो कॉमन सेंस की भी बात रहती है, रहता सब कुछ है यार आपके सामने, बस आप उसको अप्लाई किस तरह से करते हो ये ज्यादा जरूरी। चलिए स्टार्ट करते हैं यार हम। चलिए सबसे पहले जरा देखते हैं टमाटर। टमाटर का लाल रंग, टमाटर का लाल रंग किसकी वजह से होता है? लाइकोपीन की वजह से। टमाटर का लाल रंग किसकी वजह से होता है? लाइकोपीन की वजह से, लाइकोपीन की वजह से। बस देखते चलिए जल्दी जल्दी, है ना। फिर आ जाता है चुकंदर। चुकंदर का लाल रंग, चुकंदर का लाल रंग ये आ जाता है बीटानिन के कारण। गाजर का नारंगी रंग, आप प्लीज साथ में नोट करते चलिए, गाजर के सब कुछ कवर करा देंगे, कुछ छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। पूरी साइंस में कवर करा दूंगा, कुछ छोड़ूंगा नहीं। गाजर का नारंगी रंग बीटा कैरोटीन या कैरोटीन की वजह से। दूध का सफेदपन, जो दूध दूध का सफेदपन जो है, सफेद होना आप ऐसे कह लें, वो किसकी वजह से है? कैसीन प्रोटीन की वजह से होता है, कैसीन, कैसीन प्रोटीन। और इसका पीलापन जो है, दूध का जो पीलापन है वो किसकी वजह से होता है? कहीं ना कहीं उसका कैरोटीन का हाथ रहता है, वहां पर कैरोटीन का हाथ रहता है, ठीक है। तो थोड़ा इसको याद रखें। तीसरे का ये पार्ट है दूध का जो है आ, पीला होना, है ना, दूध का पीला होना बीटा कैरोटीन है, कैरोटीन की वजह से होता है। आगे आते हैं जरा, चौथा, आंवले का, आंवले का कसैलापन, कसैला होता है ना, कसैलापन, कसैलापन किसकी वजह से होता है? टेनिन के कारण होता है, टेनिन के कारण होता है।
आगे आते हैं जरा, नीम का जो पत्ता कड़वा होता है ना, नीम के पत्ते का कड़वापन ये होता है निम्बिडीन के कारण, निम्बिडीन के कारण होता है। <clears throat> तो यहाँ तक आप देख लें, ये टमाटर वाला छूट गया, इसको आप छठा नंबर देना चाहते लीजिए, वरना वो पहले से स्टार्ट है, इसको छठा कर लीजिएगा आप, ठीक है। तो टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन, चुकंदर का लाल रंग बिटानिन, गाजर का नारंगी रंग कैरोटीन, दूध का सफ़ेद होना कैसीन प्रोटीन के कारण होता है, कैसीन प्रोटीन के कारण होता है। दूध का पीलापन कैरोटीन की वजह से होता है, और आंवले का कसैलापन टेनिन के कारण, नीम के पत्ते का कड़वापन निम्बिडीन के कारण होता है। और कैरोटीन के कैसीन के बारे में थोड़ा सा याद रखिए। देखिए कैसीन एक प्रकार का प्रोटीन है जो कि अगर हमारे शरीर की बात करें और बच्चों के शरीर की बात करें, अगर ठीक है, जो कि हमारे शरीर की बात करें और बच्चों के शरीर की बात करें, तो बच्चों के शरीर में जो छोटे बच्चे होते हैं उनके पास बहुत ज़्यादा रहता है। तो यह कैसीन प्रोटीन दूध को पचाने के लिए अति आवश्यक है, इसको आवश्यक होना जरूरी है। मानव शरीर की बात करें, ऐसा नहीं कि जीरो है, ठीक है, है, लेकिन उतनी मात्रा में नहीं है जितनी मात्रा में छोटे बच्चों के शरीर में पाया जाता है। तो वहां से दूध से हमें प्रोटीन जो है बच-, जि-, जितना बच्चे ग्रहण कर पाते हैं उतना हम दूध से हम प्रोटीन नहीं ग्रहण कर पाते, क्योंकि इसकी कमी रहती है थोड़ी बहुत, ठीक है, उतना नहीं रह, एकदम जीरो नहीं रहता है, रहता है पर इतना ज्यादा नहीं रहता है कि वहां से हम बहुत ज्यादा मात्रा में प्रोटीन हम खींच पाए। समझ रहे हैं बात आप, ठीक है। आगे आते हैं यार, थोड़ा आप इसको नोट कर लें, इसको याद रखिएगा, ये मिर्च के बारे में है। देखिए मिर्च का लाल रंग, लाल रंग, रंग याद रखिए, लाल रंग कैप्सेथिन की वजह से होता है। और मिर्च का तीखापन, मिर्च का तीखापन, ठीक है, किसकी वजह से होता है आपका कैप्सेसिन। ये दोनों नाम एक जैसे पड़ जाते हैं, इस वजह से आपको इसको बहुत ध्यान से याद रखना पड़ेगा। सिन सिन सी सी करते हैं ना, ठीक है, तीखा जब लगता है तो वहां से आपको कैप्सेसिन बोलेंगे। तीखापन जो है कैप्सेसिन और लाल रंग जो है कैप्सेथिन की वजह से होता है। अगला देखें अगर एक करेले का, करेले का कड़वापन मेमोर्डिकोसाइड, मेमोर्डिकोसाइड मेमोडिकोसाइट, याद रखिएगा, करेले का कड़वापन किसकी वजह से होता है? मेमोडिकोसाइट की वजह से होता है। क्लियर? <clears throat> आगे आते हैं जरा, इधर मिटा रहा हूं नीचे। नेक्स्ट आते हैं जरा, देखिए हल्दी का पीलापन, आपको वही लिखा रहा हूं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हल्दी का पीलापन क्या रहता है? कुरकुमिन के कारण। कुरकुरा रहता है ना, सुखा करके पीसते हैं उसको लोग, तो कुरकुमिन के कारण। प्याज, प्याज का आंखों में लगना, आंसू आ जाते हैं ना, प्याज का आंखों में लगना किसकी वजह से होता है? या प्याज का जो तीखा स्वाद होता है, ठीक है ना, वो किसकी वजह से होता है? सल्फेनिक अम्ल के कारण होता है। किसके कारण होता है? सल्फेनिक एसिड के कारण होता है, सल्फेनिक अम्ल के कारण होता है, सल्फेनिक अम्ल के कारण होता है। आगे आते हैं जरा, लहसुन सुने हैं ना, लहसुन, लहसुन का, लहसुन की गंध जो रहती है वो एलिसिन कंपाउंड की वजह से रहते हैं। आपको केवल ये नाम याद रखना है, एलिसिन कंपाउंड। जो लहसुन का गंध रहता है, ठीक है, या स्वाद आप कह लें उसको आप, उसके लिए क्या होता है? एलिसिन कंपाउंड जिम्मेदार रहता है लहसुन के लिए। प्याज आंखों में लगना है, उसका जो तीखापन रहता है वो सल्फेनिक, सल्फेनिक अम्ल के कारण रहता है। हल्दी का पीलापन कुरकुमिन के कारण रहता है। तो आपको इनको याद रखने की जरूरत है। और अगर मैं और जैसे बात, मूली का तीखापन, मूली का, मूली का, मूली का, मूली का तीखापन, मूली का तीखापन जो है आपका, मूली का तीखापन आइसोसाइनेट की वजह से होता है। मूली का तीखापन आपका आइसोसाइनेट की वजह से होता है। पप, सॉरी, पपीते का पीला रंग कोई बता सकता है? पपीते का पीला रंग जो है केरिका जेंथिन की वजह से होता है, ठीक है। पपीते का पीलापन, पपीते का पीलापन, पपीते का पीलापन केरिका जेंथिन के कारण होता है, केरिका जेंथिन के कारण होता है पपीते का जो है आपका पीलापन। तो यहाँ से अब एक एक नाम और मैं यहाँ लिखना चाहूँगा आपका कि आलू का जो हरा रंग हो जाता है, आप सुने होंगे आलू का हरा रंग, यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं, आलू का हरा रंग, आलू का हरा रंग, आलू का हरा रंग, ठीक है ना, सोलेनिन की वजह से होता है, सोलेनिन। और आलू जो है सोलेनिन कुल का पौधा भी है, ठीक है, किसकी वजह से होता है यह? सोलेनेसी कुल का पौधा है, सोलेनिन की वजह से होता है आलू का हरा रंग। आलू का हरा रंग जो है वो किसकी वजह से होता है? सोलेनिन की वजह से होता है। तो यहाँ पर ये कुछ बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट तत्व लिखे गए हैं जो कि जिम्मेदार हैं किसी चीज़ के रंग के लिए या उनके स्वाद के लिए। यहीं से आपके ज़्यादातर सवाल बनते आए हैं और जहाँ तक है बनते रहेंगे, वरना सब्जियों की, फलों की तादाद की फहरिस्त इतनी लंबी है कि आपको याद करना बेवकूफ़ी है, उसको उतना जाने की ज़रूरत नहीं है। आप बस कल इतना याद रखें कि इत, इतने में से आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अब भाई अब कुछ इधर उधर से आ गया बाहर तो मैं थोड़ा सा उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन अगर यहाँ पर है तो इसमें से आपके सारे के सारे सवाल आपके एक तरीके से फंस जाएंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इस चीज़ को हम क्लोज करते हैं। प्लीज़ आप ये जितने भी आपके चौदह लिखे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन्हीं में से जनरली पूछा जाता है, तो आप इनको एक बार अच्छे से नोट कर लें, रिवाइव पीछे जा करके या फास्ट फॉरवर्ड करके जहाँ से भी आप नोट कर पाएँ, स्क्रीनशॉट्स लेना चाहें वहाँ जैसे भी आपको सुटेबल हो आप वैसे कर लें, ठीक है। हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ इसी तरह हम करते करते हम पूरा साइंस कवर कर लेंगे आपका, ठीक है। तो आप प्लीज़ इसको नोट कर लीजिए। हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं किसी एक और अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you.